कितनी कामयाबी आपको लगती है कि इस गुट से आप जुड़ गए, ये टिकट दिला देंगे बेटे को?
अब वैसे आपको मैं बताऊं कि ना तो हमने कभी टिकट मांगी, ना हम कभी टिकट मांगा, ये भी हमारा वचन है पक्का। हम टिकट मांगने वाले लाइन में ला के भिखारी नहीं है, हम टिकट मांगेंगे। ऐसे लोग हैं जो राज्यसभा और लोकसभा और विधानसभा में चले जाते हैं, पाँच साल बन के आ जाते हैं, ग्यारह सौ एम एल ए बन लिए और कितने एम पी बन लिए, जानता है उनको कोई?
एक तो शेर है मास्टर जी, बोला हर किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता। तो कभी कभी आपको ये खौफ डर नहीं लगता कि जिस चीज़ के लिए आप कर रहे हैं, आपने मुख्यमंत्री तक बना दिए Haryana में और बेटे के लिए बड़ी जद्दोजहद करनी पड़ रही है, तो क्या वो मुकम्मल जहाँ मिल पाएगा? नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुकरा। इस वक्त मेरे साथ Master Hari Singh हैं। Master Hari Singh के बारे में आप तमाम लोग जानते हैं और जो नहीं जानते हैं मैं उनको इनका तारुफ करवा देता हूं। Master Hari Singh चौधरी देवीलाल के साथ में इन्होंने पॉलिटिकल सेक्रेटरी के तौर पे काम किया, ओम प्रकाश चौटाला जो मुख्यमंत्री रहे उनके साथ में काम किया, बंसीलाल मुख्यमंत्री रहे उनके साथ भी इन्होंने राजनीतिक सलाहकार के तौर पे काम किया, यानी कि तीन तीन मुख्यमंत्रियों के साथ में इनका तजुर्बा रहा है। और अब जो एक नई बात है वो ये कि Selja, Randeep Surjewala और Kiran Chowdhary, ये तीनों अपने आप में एक गुट है जिसको SRK भी कह देते हैं दरअसल, और उसको मास्टर जी से पूछेंगे कि वो इसको क्या नाम देते हैं। एक रैली कर रहे हैं दरअसल चौधरीवास में सत्रह तारीख को, उस रैली के संयोजक हैं Master Hari Singh. इसके बारे में बात करेंगे और इस गुट से Congress को फ़ायदा कितना है, नुकसान कितना है, क्या क्या एजेंडे हैं, मतलब उसको लेके भी बात करेंगे। काफ़ी सारी चर्चाएं जो है इस गुट को लेके होती हैं। दरअसल जब भी कभी सवाल होते हैं Congress के साथ में या Congress नेता के साथ में, तो सवाल इसी बात से शुरू होता है कि भाई वो गुट क्या कर रहा है, वो गुट क्या कर रहा है। मास्टर जी, ये दो गुट हो गए, अब आपकी तो जो एंट्री हो गई वो SRK गुट में हो गई, आप उनको आप सलाह दे रहे हैं, उनको आगे बढ़ा रहे हैं या क्या चीज़ कर रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन SRK की रैली हो रही है सत्रह तारीख को चौधरीवास में, रैली आप करवा रहे हैं।
देखिए, आप गुट का नाम दे रहे हैं, मैं इसको सही नहीं मान रहा। ये कोई गुट नहीं है। दो तो ऑल इंडिया Congress कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं, कुमारी शैलजा और Randeep Surjewala, और एक मैडम Kiran Chowdhary है, वो पहले सीएलपी की लीडर रही है और Congress की विधायक और पूर्व मंत्री रही है।
गुट इसलिए कह रहा हूँ मास्टर जी, हुड्डा के जो कार्यक्रम होते हैं उसमें ये तीनों नहीं जाते और इन तीनों के जो कार्यक्रम होते हैं उसमें हुड्डा या उसकी लॉबी के आदमी नहीं आते, तो गुट तो साफ ही दिख रहा है।
नहीं, Congress का आज से नहीं है ये। जब Congress थी महात्मा गांधी जी के समय, जवाहरलाल नेहरू के समय, सुभाष चंद्र बोस के समय, अब्दुल कलाम आज़ाद के समय, उस वक्त थी ना आज़ाद के समय भी Congress, तब भी विचारधारा अलग अलग थी, अपने हिसाब से काम करते थे।
ये तो आप मान ही रहे हो विचारधारा अलग अलग है,
विचारधारा अलग हो सकती है परंतु काम गुट गुट का मतलब विचारधारा अलग होनी थोड़ा होता, काम करने
उसी को तो गुट कहते हैं। गुट की पहली कंडीशन मास्टर जी यही तो है कि आपके विचार अलग हो गए, आप अपनी डपली बजा रहे हैं, वो अपनी डपली बजा रहे हैं,
नहीं, पार्टी के लिए सब काम कर रहे हैं, पार्टी Congress की मजबूती के लिए काम कर रहे हैं। और ये
काम कर रहे हैं। लोग ये पूछते हैं काम कर रहे हैं या काम तमाम कर रहे हैं।
नहीं, ये सोच सही नहीं है काम तमाम करें, क्योंकि ये काम कोई करता है उसको मीडिया को या कोई भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई उसको उभार के बात कहो वो हो सकती है, परंतु Congress में सब काम कर रहे हैं। कैसे भला कि जैसे मैंने बताया कि राहुल गांधी जी ने कन्याकुमारी से कश्मीर तक यात्रा की, भारत जोड़ो यात्रा, और उस यात्रा में सब कुछ उन्होंने देखा, सीखा और जाना। उसके बाद दो तीन अधिवेशन हुए, अधिवेशनों में Congress ने सब कुछ उसको निष्कर्ष निकाल करके कहा कि ये ये बातें हमें पूरे प्रदेश और देश में जाना चाहिए और लोगों तक ये बातें हमारी Congress की पुरानी उपलब्धियां और Congress की नीति, कार्यक्रम और विचारधारा को जन जन तक पहुंचाना चाहिए। इसके लिए हमें यात्राएं निकाली जानी चाहिए हमारी तरफ से, जिसको Congress संदेश यात्रा कही जानी चाहिए। और वो Congress संदेश यात्रा को लेकर के दो राष्ट्रीय बड़े नेता और एक प्रदेश की बड़ी नेता तीनों साथ मिलकर के वो यात्राएं इसलिए निकाल रहे हैं कि Congress की पुरानी उपलब्धियां और नए नीति और कार्यक्रम जन जन तक पहुंचाया जाए, ताकि जनता को भी पूरी बात समझ में आए और जो कार्यकर्ता उसमें भी उत्साह बढ़े कि वास्तव में Congress एक बहुत बड़ी प्रारंभ में एक समाजवादी विचारधारा लेकर के Congress उठी थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय में। आज आज भारतीय जनता पार्टी ने पूंजीवाद देश में बढ़ा दिया।
मास्टर जी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी रैलियां कर रहे हैं, हल्के में जाते हैं, जन आक्रोश रैली उनका नाम होता है। होता यह है कि वो जो उनके मुतल्लिक लोग होते हैं, उनके समर्थक होते हैं, उनके खेमे में, गुट में जो भी इसको नाम दे दें, वो उसके संयोजक होते हैं, वो उस रैली में जाते हैं। तो अब Randeep Surjewala, कुमारी Selja और किरण भी आप कह सकते हैं बीच में, ये लोग जो हैं अब यात्रा निकालेंगे और जो इनके जो सपोर्टर हैं, समर्थक हैं, उनको थपकियाँ मारेंगे। थपकी गेम चल रहा है, एक बार थपकी उधर से लगती है, एक बार थपकी इधर से लगती है, इनको इन वाले लोग मारते हैं, उधर से उनके लोग मारते हैं। तो ये जो चुनाव जब आएगा तो ये थपकियां क्लैशेज नहीं होंगी आपस में?
अब सुनिए, मैं बताऊं आपको कि कभी आज तक क्या आपने इनके मुंह से सुना कि भाई हम मुख्यमंत्री बनूंगी? शैलजा ने कहा कभी? कभी नहीं कहती, कभी इन्होंने नहीं कहा।
लेकिन जब नारे लगते हैं Selja बाबा मुख्यमंत्री, तो खुश तो वो भी होती है अंदर से।
सुनो, मैं मेरी पहले पूरी बात सुनो सर्वे जी, इन्होंने नहीं कहा। वास्तव में ये सही नीति और सही कार्य कर रही है Congress का। अब सुनिए क्या है, आज मैं एक बात आपको बता रहा हूँ नई, एक ज़रूरत है Congress को, एक बात की ज़रूरत है इस समय Congress को, इस समय एक बड़ी बात की ज़रूरत है। पूरी पार्टी राष्ट्रीय भी सोच सकती है, प्रदेश की और देश के सारे मिलके लोग फैसला ले सकते हैं। दो तीन बात अगर Congress अपना निर्णय कर ले ना और नीति निर्धारण में कर ले, नियम बना दे। कौन सा कौन से नियम? नंबर एक, पहला नियम तो यह, कोई Congress का कार्यकर्ता टिकट मांगेगा नहीं, टिकट मेरिट पे Congress देगी उसको। और मेरिट का तरीका क्या हो, मेरिट किस बात की मेरिट हो? मेरिट उसके आचरण की और उसके काम की और लोगों में लोकप्रियता की मेरिट हो, नंबर एक। नंबर दो, कोई भी लीडर, कोई भी व्यक्ति Congress का पुराना जो स्थापित है या कोई एमएलए, एक्स एमएलए रहा है या एमपी मंत्री रहा है, कोई भी ये नहीं कहेगा कि भाई मैं मुख्यमंत्री बनूंगा या मैं मुख्यमंत्री का दावेदार भी कहना मैं गलत समझता हूँ, नंबर दो। और तीसरी बात इसमें ये, कोई ये नहीं कहेगा कि विधायक दल के वो जो एमएलए हैं वो उसको चुनेंगे, नहीं। अगर Congress को आगे बढ़ाना है तो एक सूत्र रखो, Congress हाई कमान जो निर्णय लेगी, जिसको मुख्यमंत्री बनाएगी वो मुख्यमंत्री बनेगा। और खुद लीडर भी ये कहें कि भाई ये भी बन सकता है, वो भी बन सकता है, और इनसे अलग भी बन सकता है, कोई भी मुख्यमंत्री बन सकता है, तो एक, एक मैसेज आएगा प्रदेश में। सुनो, पूरा सुनो, एक मैसेज आएगा पूरे प्रदेश में, छत्तीस जात के लोग ये समझेंगे मारला भी बन सके, मारला भी बन सके, मारला भी बन सके।
इससे जो है,
अरे कोई एक एक जात का आदमी न्यू कहने लग जाए कि भाई मेरला बने, मेरला बने, तो फिर दूसरी जात तो गिलना हटाएगी बावला।
ये आपने बात कह दी मास्टर जी, चलो आपने अपनी थ्योरी एक पेश की है, हाईकमान इस पर देख लेगी, लेकिन जब आपने ये कहते हो आप कि भाई हाईकमान तय करे मुख्यमंत्री कौन, तो इंटरनल डेमोक्रेसी का क्या?
इंटरडेक आज भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ यही एक प्लस पॉइंट है ना कि बैक बेंचर में से उठा करके चीफ मिनिस्टर बना देती है। तो कोई भी आदमी जो है ना काम करता है, दबा दब दबा दब काम इसलिए करता है कि तू भी चीफ मिनिस्टर बन सकता है। जब एक आदमी फिर उसी का सारा मामला चलेगा तो कैसे होगा ये?
लेकिन आपने ये नोटिस किया, भारतीय जनता पार्टी ने तमाम विधायकों से पूछा कि आप किसको चाहते हैं, आप किसको चाहते हैं, जो तीनों राज्यों में उनके मुख्यमंत्री बने हैं, उन्होंने एक चौंकाने वाली बात की है।
पूछना एक अच्छी बात है, पर मैं एक कहने की बात बताई है, ये कहो मत। मैंने कहा पूछने की तो प्रक्रिया होगी, पूछना तो विधायक दल से पूछा जाएगा। और पूछ,
अच्छा, आपने मास्टर जी बहुत काम किया है, मैंने बताया कि तीन तीन मुख्यमंत्रियों के साथ में आपका तजुर्बा रहा है। हुड्डा की कार्यशैली से भी आप परिचित हैं और Selja की भी कार्यशैली से परिचित, दोनों में फ़र्क क्या देखते हैं?
देखो, मैं तो व्यक्तिवाद के खिलाफ हूँ, मैं व्यक्तिवाद की बात ही नहीं करता।
मैं व्यक्ति की मैं भी नहीं कर रहा, मैं तो कार्यशैली की कर रहा हूँ,
कार्यशैली तो एक आदमी की कार्यशैली क्यों पूछते हो आप? Congress की कार्य, नो नो नो, लीडर तो आखिरी आखिरी लाइन में बैठा हुआ, आखिरी कुर्सी पे बैठा हुआ वो भी लीडर हो सकता है।
क्योंकि वो लीड करता है ना सर पार्टी को,
उसमें
हो सकता है, लेकिन सर जो लीड कर रहा है तो उसके बारे में तो
क्या लीड कर रहा है? लीड का मतलब आ,
सर विधायक दल के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा, Selja जो है जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल इंडिया के, तो लीडर तो है ही ना वो।
लीडर हैं वो तो, फिर लीडर आप मानते क्यों नहीं? मैं एक पहले बता रहा हूँ कि वो ऑल इंडिया Congress कमेटी की जनरल सेक्रेटरी, दूसरा भी ऑल इंडिया Congress कमेटी का जनरल सेक्रेटरी, बारह चौदह जनरल सेक्रेटरी होते हैं, बारह में से आज दो Haryana के हैं और उन्होंने उनके गुण कर्म स्वभाव देख करके ही बनाया होगा ना ऊपर।
वही गुण कर्म स्वभाव की बात कर रहा हूँ मास्टर जी, इनमें दोनों में फर्क थोड़ा सा बता पाते हैं अगर आप, क्योंकि आपका तजुर्बा है।
अब इस बात का मैं कैसे बताऊंगा किसके भीतर में क्या है और किसके बाहर में क्या, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूँ।
भीतर की तो मैं भी नहीं कर रहा सर, जो दिख रहा है मैं तो वो पूछ रहा हूँ आपको क्या दिख रहा है।
दिख रहा,
हुड्डा की कार्यशैली और Selja की कार्यशैली में फर्क क्या है?
देखो किसी की क्या कार्यशैली है मुझे क्यों पूछ रहे हो, जनता जनता बताएगी, रिजल्ट जनता देती है। सुनो, रिजल्ट क्या देती है, जनता देती है। अब जनता रिजल्ट देती है तो उससे आप अंदाज़ा लगाओ भी कार्यशैली में कोई ना कोई कमी है या अच्छाई है। जब अच्छा रिजल्ट आता है, अब माड़ा है तो जब माड़ी माड़ी कार्यशैली है तो मने क्यों पूछो, जनता ने पूछो।
लोग तो सर ये कह देते हैं कि Congress माइनस में हुड्डा बराबर जीरो।
अच्छा, अब ये बताओ कि ये जो भारतीय जनता पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी का इतना ऊंचे स्तर पर पहुंचने का कारण मैं आपसे पूछूं बताओगे और मेरे से पूछो, हाँ वो तो बताऊंगा।
एक बार ये तो बता दो सर, Congress वाला तो।
भारतीय जनता पार्टी का ये इस तरह से जाने का कारण क्या है इनका? इनका कारण ये है कि ये किसी व्यक्ति को ये नहीं सब मानते कि भी यो ही मुख्यमंत्री बनेगा, उसको पूरे के पूरे।
सर वो तो मुख्यमंत्री तो छोड़ो सर, प्रधानमंत्री के नाम पे वोट पड़ते हैं उनको। पिछला लोकसभा चुनाव मोदी के नाम पे जीता गया, अगला जो चुनाव होगा वो मोदी के नाम पे या राम मंदिर के नाम पे।
हाँ तो वो एक चला रखा है, एक बार जो चला हुआ मामला है वो अब समय जब आएगा, स्थिति परिस्थिति जब आएगी, अब जब इस बार भारतीय जनता पार्टी और मोदी जब पराजित होंगे और ऊपर Congress बनेगी तो अगली बार मोदी ढूंढ लियो कड़ पाओ तो।
चलो मोदी को भी ढूंढ लेंगे, लेकिन वो तो बता दो कि Congress माइनस हुड्डा बराबर जीरो ऐसा है कि नहीं है?
ना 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 ना, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। ये एक सोच आप लोगों ने बना दिया पत्रकारों ने, और वो कह दिया, और वो एक खास बात खास योजना के तहत कोई बात में कह देता है, ऐसी बात नहीं है। मैं कहता हूं कि कोई Congress एक और जोड़ दे, सुनो, पूरे देश में जोड़ दे, क्या जोड़ दे, पूरे देश में हम टिकट उसको देंगे पार्लियामेंट की, उसको देंगे विधानसभा की, जो आचरणवान होगा, लोगों में लोकप्रिय होगा, और वो चाहे Congress का प्राइमरी मेंबर नहीं है अभी तक, और लोगों में पॉपुलर और आचरणवान व्यक्ति है, उसको देंगे तो Congress 400 सीट जीते है।
सर ये आचरण का सर्टिफिकेट कहाँ मिलता है, ये कौन जारी करेगा, ये मतलब पता कैसे चलेगा?
पब्लिक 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 में आप क्यों क्यों इस बात को वो करते हो, छुपाते क्यों हो? कौन आदमी कितना अच्छा है उसके गांव से पता लगा लो, उसके गुआंढ से पता लगा लो, उसके इलाके से, देश से पता लगा लो, बता देंगे भाई साफ सुथरा है।
Congress ने वैसे कह दिया है, कहता हम सर्वे कराएंगे और जो जिताऊ कैंडिडेट होंगे ना, टिकट उनको मिलेगी।
नोट जिताऊ, जिताऊ, जिताऊ का मतलब दूसरा है। बीजेपी भी जिताऊ का नाम लेती है।
उनको तो सर चेहरे चाहिए ना, जो जीत के आएगा उसी से तो काम चलेगा, सरकार तभी बनेगी।
अच्छा, ये वास्तविकता क्या होती है कि जीत के आएगा चेहरा, सरकार तब बनती है जब पार्टी की हवा बनाते हो। सुनो, उन्नीस सौ चौरासी में दस की दस सीटें Congress की जीती थी और उसके बाद सबने ये कहा बोले भाई साफ अब कोई भी पक्ष नहीं। और वो देवीलाल ने मेहनत करके, हिम्मत करके, मुद्दे उठा करके, बात चला करके ऐसी हवा बनाई, पिचासी सीट जीती।
बिल्कुल सही सर, मैं इत्तेफाक रखता हूँ। हवा से पार्टी बनती है, पार्टी जो भी है, हवा हवा जो आपने कही है, लेकिन हवा तो Congress की खराब होगी सर। तीन राज्यों में जो बीजेपी की सरकार आई, अब मुझे नहीं पता उसके बाद में Khattar साहब ने कोई काम किया कि नहीं किया, उससे पहले हवा उनकी खराब थी और उसके बाद में Congress की हवा खराब हो गई, तो ये हवा बदल गई।
हवा बनाओगे तो पार्टी जीतेगी। आज कुछ समय गया कहाँ है, अभी समय नहीं गया, अभी तो तीन महीने चार महीने तो लोकसभा में पड़े हैं, तीन चार महीने तो लोकसभा में पड़े हैं और एक रिजल्ट राजस्थान में अभी भी हार गया एक एमएलए।
मतलब उम्मीद है आपको कि हवा दोबारा बन सकती है।
हवा मेंटेन है और इसको बढ़ाया जा सकता है, हवा और भी बढ़ेगी और बढ़ेगी। इसको बढ़ाने के लिए एक ये व्यक्ति की बात ना करो।
अच्छा, ये हवा मास्टर जी आपको तजुर्बा है, मतलब ये हवा कैसे बन जाती है? मतलब देखो, यहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है, इसमें भी कोई शक नहीं है कि मुख्यमंत्री Khattar ने कोई बड़े बहुत बड़े तीर नहीं मारे Haryana में, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन हवा बन गई। ये हवा कहाँ से आती है, कैसे बनती है?
अब कहाँ हवा बन गई? अब <laughs> नहीं नहीं, अब कहाँ बीजेपी की, अब कहाँ हवा?
Congress की हवा डाउन हुई तो उनकी बन गई,
अब सुनो, नो नो
Congress की डाउन हुई ना सर, एक पलटा, या तो आप दो चीज़ें हैं, या तो आप आगे निकलते हैं या दूसरा वाला पीछे निकल जाता है।
ना ना ना, मेरी बात सुनो। आप अगर निष्पक्ष सर्वे करो तो किसी गांव में किसी कोने पे किसी अकेले राह चलते वाले व्यक्ति से पूछो भी क्या होगा, अरे बोले अरे Congress आओगी, सारे क्या है, तो हवा तो Congress की है। पर इसको बढ़ाया जा सकता है लोकसभा में, लोकसभा में, क्योंकि विधानसभा और लोकसभा चुनाव अलग अलग होने हैं और लोकसभा अकेला चुनाव होता है तो उसमें Congress को जोर पड़ेगा और जोर को और तेज हवा बनाने के लिए मैंने जो फार्मूला बताया है वो फार्मूला अगर Congress लागू कर दे तो इसको बीजेपी को पार्लियामेंट में भी साफ कर सकती है बीजेपी।
मुद्दे की बात पे आ जाओ मास्टर जी। मुद्दे की बात यह है कि सत्रह तारीख को आप रैली करेंगे, Selja भी आएंगी, रणदीप भी आएगा, किरण भी आएगी, भीड़ भी इकट्ठी कर रहे हो आप, मुझे पता है आप गांव-गांव में जा रहे हो, सब लोग इकट्ठे कर दोगे, संदेश भी देंगे कि भाई देखो जी SRK कमज़ोर नहीं है, मजबूत है, पहला दिन है इनकी यात्रा का और शुरुआत में जो है ना रैली रख दी है।
हाँ,
बेटे के लिए सारा कुछ कर रहे हो, रणदीप लो जब मास्टर जी के बेटे हैं और काम कर रहे हैं काफ़ी दिन से, कितनी कामयाबी आपको लगती है कि इस गुट से आप जुड़ गए, ये टिकट दिला देंगे बेटे को?
अब वैसे आपको मैं बताऊं कि ना तो हमने कभी टिकट मांगी, ना हम कभी टिकट मांगा, ये भी हमारा वचन है पक्का। हम टिकट मांगने वाले लाइन में ला के भिखारी नहीं है, हम टिकट मांगेंगे। जिसको लगे भी ये आदमी ठीक है, आचरणवान है, अच्छे हैं, ईमानदार हैं, लोगों से जुड़े हैं, पॉपुलर है, इनके सीने में, इनके सीने में दर्द है। इनके सीने में कौन कौन से दर्द है? इनके सीने में दर्द है असमान शिक्षा का, इनके सीने में दर्द है गरीबी मिटाने का, इनके सीने में दर्द है बेरोजगारी दूर करने का, और इनके सीने में दर्द है किसान की वो हालत दोबारा स्थापित करनी जो उन्नीस सौ चौहत्तर में होया करती। ये अगर कोई समझ के किसी को लड़ाए तो लड़ाओ, अदरवाइज हम टिकट मानने <laughs> वालों की लाइन में नहीं, ना आज तक मांगी, आज तक ना मांगी और ना कभी मांगेंगे, पक्का लिख लो।
ये सच्चाई है, आपने मांगी नहीं है, ये सच्चाई है, लेकिन आपने मुख्यमंत्री बनाए हैं सर, एक वक्त था मुख्यमंत्री बनाए हैं, तो ये कभी-कभी राहुल गांधी की तरफ से कोई संदेश नहीं आता कि मास्टर जी को लेके आओ, कोई सलाह कर लें आपसे भी?
तो उसकी उस ये आपने उसने एक बात रहेगी, उसका जवाब देना ज़रूरी पड़ गया मुझे। आप करो बेटे की बात सुनो, मैं जब स्कूल में पढ़ता था तब से मुझे ये दर्द था कि शिक्षा जो है ना असमान है, अमीर गरीब की अलग अलग है। फिर मैं आगे साइंस मास्टर लग गया, तब भी महसूस किया कि शिक्षा असमान है। उसके बाद जब ये बच्चा अमेरिका गया तब इससे मैंने क्वेश्चन कराया, अरे अमेरिका में क्या है? तब इसने मुझे बताया कि पिताजी ये व्यवस्था है। फिर मैंने कहा यहाँ गरीबी है, वहाँ उसकी व्यवस्था क्या है? उसने कहा ये है। तो ये जो हम विचारिक विचारिक साथी हैं पिता पुत्र, और ये, ये लड़का केवल इस बात के लिए आया कि मैं मेरे पिताजी की और मेरी दोनों की विचारधारा को आगे बढ़ाएं। हम टिकट के भूखे और विधायक के भूखे नहीं हैं, हम सिर्फ इस बात के लिए हैं कि अब हम आवाज़ उठाते हैं। अब वो आवाज़ हमारी यहाँ दीवार से बाहर नहीं निकलती। और जो ऐसे लोग हैं जो राज्यसभा और लोकसभा और विधानसभा में चले जाते हैं, पाँच साल बन के आ जाते हैं, ग्यारह सौ एम एल ए बन लिए और कितने एम पी बन लिए, जानता है उनको कोई?
एक तो शेर है मास्टर जी, बोला हर किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, तो कभी-कभी आपको ये खौफ डर नहीं लगता कि जिस चीज़ के लिए आप कर रहे हैं, आपने मुख्यमंत्री तक बना दिए Haryana में और बेटे के लिए बड़ी जद्दोजहद करनी पड़ रही है, तो क्या वो मुकम्मल जहाँ मिल पाएगा?
पहले मैं मेरी चार बात सुनोगे तो अपनी अपनी को मेरी भी तो सुन लो, चार दर्द सुन लो मेरे क्या है। पहला मेरा ये दर्द है, जब तक पूरे देश में गरीब के घर जन्म लेने वाले बच्चे को और अमीर के घर जन्म लेने वाले बच्चे को एक समान सर्वांगीण शिक्षा नहीं दी जाती और एक समान उन्नति के समान अवसर नहीं दिए जाते, तब तक सब बेईमानी है। क्या कहते हैं ये बीजेपी वाले? कहते हैं नौकरियों में मेरिट दे करके, मेरिट से हम जो नौकरी लगाते हैं, परीक्षा लेते हैं और परीक्षा के बाद जो अव्वल नंबर आता है उसको लगाते हैं। सुनिए, कोई जवाब नहीं देता, मैं देता हूँ इसका। इसका ये जवाब है कि एक किसान के दो बैल है, और दोनों बैल एक जैसे चालने हैं। एक बैल को बंदोड़े खिलाता है और एक को सूखी तूड़ी डालता है। दोनों एक से चालने थे, पर तूड़ी वाला उस बंदोड़े वाले को कैसे पकड़ेगा, पीछे रह जाएगा। इसी तरह से एक बच्चा सरकारी स्कूल में जहाँ कोई ना निरीक्षण है, ना निगरानी है, ना जिम्मेवारी है, ना संभाल है, ना कोई पढ़ाई है, वहाँ पढ़ता है। और एक बच्चा टॉप के जो चार पाँच लाख रुपए वो, वो उसको फीस दे करके पढ़ता है, सर्वांगीण विकास दी जाती। उन दोनों बच्चों को, हमारा बच्चा दिमाग में तेज है, होशियार है बहुत ज़्यादा, वो भी उस बराबर का है। परीक्षा में आप बिठाओगे, दोनों को बराबर का पेपर दोगे तो निश्चित तौर पर हमारा बच्चा वो आगे नहीं आएगा। आज देखते हो कोई डीसी, कोई एसपी, कोई एसडीएम, कोई तहसीलदार नहीं, केवल डी ग्रेड की नौकरियां कह सकते हो। डी ग्रेड की नौकरी क्योंकि अमीर लोग लगना नहीं चाहते तो उसकी जद्दोजहद की बात करते हो, ये गलत है। जब तक सारे देश में एक समान स्कूल और एक समान शिक्षा और सर्वांगीण विकास की शिक्षा अमीर गरीब को नहीं मिलती तो वो गलत। पहला दर्द। दूसरा दर्द, दूसरा दर्द मेरा गरीबी का है। ये कहते हैं अस्सी करोड़, बीजेपी कहती अस्सी करोड़ हम गरीबों को अनाज दाल और तेल देते हैं और इनको, इनको फिर हमारे को वोट देने का हक होना चाहिए, हमें हमारी तरफ इनको देखना चाहिए। बीजेपी बोलती है, टेलीविज़न रोज़ बोलता है अस्सी करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं, बीजेपी मानती है। परंतु बीजेपी गरीबी गरीबी में क्यों रखना चाहती है, गरीबी दूर क्यों नहीं रखना चाहती, दूर क्यों नहीं करना चाहती? गरीबी दूर होगी तब बेरोजगारी दूर होगी। गरीबी और बेरोजगारी दोनों एक साथ जुड़े और कैसे बेरोजगारी दूर होगी उसका एक सेकंड मेरी सुन लेना। गरीबी दूर करने का क्या तरीका? आज बीजेपी पूंजीवादी व्यवस्था को का कपड़ा ओढ़े हुए है, पूरे देश में बीजेपी पूंजीवाद को ला रही है। कैसे? दस बीस पचास सौ दो सौ चार सौ पूंजीपति कारपोरेट बढ़ाओ बढ़ाओ बढ़ाओ, उद्योग बढ़ाओ, बैंक से जो चाहो मिलेगा, बिना बिना गारंटी आपको मिलेगा, बढ़ाओ। वो उत्पादन करते हैं उद्योगों में और वो उत्पाद अमेरिका की मंडी में बिकता है। और अमेरिका में आपको पता भी है, अमेरिका और यूरोप में, इंग्लैंड में जो है कारखाने बहुत कम रेयर हैं क्योंकि वहाँ मजदूरी महंगी है। चीन और भारत में गरीबी है, यहाँ मजदूरी सस्ती है, तो वो बड़े उद्योगपति यहाँ निर्माण करते हैं, उत्पाद करते हैं और एक एक रुपए का हज़ार रुपए वो बनाते हैं और वो उन मंडियों में जा कर के एक रुपए का हज़ार रुपए, नौ सौ निन्यानवे रुपये वो कमाते हैं। हम ये सोचते हैं कि वो नौ सौ निन्यानवे रुपए वो पूंजीपति क्यों कमाए, वो नौ सौ निन्यानवे वो गरीब आदमी कमाए। और गरीब आदमी कैसे कमाए? एक छोटा सा घर, एक छोटा सा दस बाई दस का कोठड़ा, एक छोटी सी मशीन, वो मशीन निर्माण करके दे सरकार, केंद्र और प्रदेश की सरकार, जिसमें वो माल तैयार हो जो अमेरिका की मंडी में बिके और वो माल दे, कच्चा मशीन दे, बना हुआ माल वापस ले और उसमें दो तीन दो तीन आदमी लग करके पाँच चार घंटा में इतना माल बना दे कि एक महीने में एक लाख रुपया एक घर में आमदन हो जाएगी। एक लाख रुपए एक घर में आमदन हो जाएगी तो गरीबी छः महीने में दूर हो जाए। ये काम क्यों नहीं करती?
शुक्रिया बात करने के लिए। Master Hari Singh थे। जैसे मैंने बताया कि तीन तीन मुख्यमंत्रियों के साथ में काम करने का अनुभव इनके पास में अच्छा खासा, और SRK की जो यात्रा निकलेगी Selja, रणदीप और किरण की, वो सबसे पहला पड़ाव, सबसे बड़ी रैली, पहली रैली चौधरीवास में होगी। Master Hari Singh उसके संयोजक हैं। इस रैली से पता लगेगा कि इस गुट में दम कितना है, दम है कि नहीं है, या है तो कितना है। खुल के कमेंट भी करें, वीडियो को शेयर करें और आप देखते रहें Ekmat Post.